Yo what's up guys welcome back to another video तो जैसे कि हाँ गाइस आपको पता है कि बिगिनर मेथड से हम क्यूब कैसे सॉल्व करते हैं। तो हाँ गाइस वक्त के साथ हमको भी बदलना होता है। तो अभी जो है, आज हम लेके आए नई cfop यानी नई क्यूब सॉल्विंग मेथड जिससे कि आप क्यूब को फास्ट सॉल्व कर सकते हैं, जिससे कि आप स्पीड क्यूबिंग सीख सकते हैं। और जिससे क्या होगा, आपकी जो क्यूब की जो स्पीड है सॉल्व करने की, वो बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। यानी स्टार्टिंग में जो है थोड़ी स्लो होगी, पर बाद में बढ़ेगी। तो अभी मैं आपको cfop का फुल फॉर्म और वो वगैरह बताता हूँ। देखिए cfop यानी सी एफ़ ओ पी तो सी का मतलब होता है क्रॉस यानी जो हम क्रॉस सॉल्व करते हैं, ये ये जो क्रॉस होता है, ये हम सॉल्व करते हैं वो क्रॉस और उसके बाद आता है एफ़ तो उसका होता है फ़र्स्ट टू लेयर्स यानी पहली दो लेयर एफ़ टू एल और फिर ओ ओ का मतलब होता है ओ एल एल यानी ओरिएंटिंग लास्ट लेयर यानी हमको लास्ट लेयर के ऊपर का कलर सॉल्व करना होता है इसमें। और फिर आता है हमारा ये जो बच्चा है, ये लाइन यानी बचता है ये लाइन तो ये होता है P L L permuting last layer यानी ये करना। तो अगर ये कॉर्नर एडजस्ट कर दिया तो हमारा क्यूब हो जाता है। और ये जो मेथड है अभी बहुत पॉपुलर है, आपने कहीं ना कहीं तो सुना ही होगा, अगर आप एक क्यूबर हो तो। तो अभी हमें बिगिनर मेथड तो आती है, और अगर आपको नहीं आती तो जल्दी से चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी बिगिनर मेथड की। तो आज हम जो है सीखने वाले cfop सीरीज़ का क्रॉस हम पहले सी सीखेंगे cfop का सी जो कि होता है क्रॉस क्योंकि ये जो है वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी अगर मैं एक ही वीडियो में पूरी cfop सिखाऊँगा। तो एक एक करके हम सीखेंगे। तो आज जो है हम क्रॉस सीखने वाले हैं। तो लेट्स मूव टू वीडियो तो हाँ गाइज़ अभी जो है हम आ चुके हैं क्यूब सॉल्व करने के लिए। तो सबसे पहले अभी हम क्रॉस सीखेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले एक चीज़ करते हैं, मैं पहले इस क्यूब को स्क्रैम्बल कर देता हूँ, फिर मिलते हैं हम। तो हाँ गाइस अभी मैंने जो है आप देख सकते हैं मैंने क्यूब स्क्रैम्बल कर दिया है। जैसे कि ये जो है क्यूब हमारा स्क्रैम्बल्ड है। तो अभी जो है गाइस हम क्रॉस सीखने वाले हैं, यानी एडवांस क्रॉस बोल सकते हैं हम इसको। तो इसमें क्या होता है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब्सक्राइब कर दो भाई। चैनल को बहुत मेहनत लगती है स्टूडियो वगैरह अरेंज करना और वीडियो को बनाना, तो आप सब्सक्राइब वगैरह कर दो। और अभी हम देखते हैं क्या करना है पहले। तो हाँ गाइस, तो अभी हम हम एडवांस क्रॉस बनाते हैं, तब आपको कुछ चीज़ें याद करनी पड़ेंगी। जैसे कि आपको जो एक कलर का जो पैटर्न याद करना पड़ेगा कि कभी भी लेफ्ट के रेड के लेफ्ट साइड में ब्लू होता है और रेड के राइट साइड में ग्रीन होता है, और रेड का अपोजिट होता है ऑरेंज और ग्रीन का अपोजिट होता है ब्लू।
तो इससे क्या होगा, आपको ये बहुत सिंपल जाएगा करने के लिए। हाँ और अगर इतना तो आप याद कर ही सकते हैं, क्योंकि प्रैक्टिस से तो ये याद हो ही जाएगा। और अगर आपको स्पीड क्यूबिंग करनी है तो इतना तो आपको याद यानी करना ही पड़ेगा, क्योंकि थोड़े से तो एफर्ट्स हमको लेने ही पड़ते हैं। तो हाँ तो अभी हमें एडवांस क्रॉस में सिंपली करना क्या होता है, बॉटम को क्रॉस बनाना होता है। यानी हमको क्रॉस यहाँ पे बनाना है, जैसे कि येलो का ये अपोजिट वाइट है तो हमको क्रॉस जो है ये यहाँ पे बनाना है। यानी यहाँ पे क्रॉस बनाना है बिल्कुल अलाइंड, जैसे कि यहाँ पे बराबर पेयर हो, यहाँ पे भी बराबर पेयर हो और यहाँ पे भी। तो हमको क्रॉस जो है ऐसे बनाना होता है कि हम बॉटम पे क्रॉस बनाना होता है। येलो कलर हमारा ऊपर है और क्रॉस जो है हमको बॉटम में बनाना है, बॉटम में। तो हाँ तो उसके लिए हम करेंगे क्या, तो अभी आपको क्यूब को कैसे भी पकड़ना है और सबसे पहले देखना है कि वाइट को जो है, यानी जैसे कि हमारा बॉटम का कलर जो है वाइट है, तो इसको कौन सी पहले से ही एक पेयर लगी है क्या। तो अभी हमारे वाइट को देखिए कौन सी भी एच पीस वाइट का नहीं लगा हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और समझ लीजिए अगर हमने देखिए ये पेयर नीचे डाल दिया और ये इसको लगा दी, और अब हम देखेंगे कि यानी ये स्टार्टिंग से, अब समझ लो कि ये स्टार्टिंग से है, तो हम देखेंगे कि सबसे पहले कौन सी पेयर लगी हुई है। तो अगर एक पेयर लगी हुई है तो वो कौन सी हम वो चेक करेंगे। ओ, हाँ तो वो कौन सी हम वो चेक करेंगे। और फिर देखिए जैसे कि अभी हमको कलर पैटर्न याद करना है हमारा, जो अगर एक आधी पेयर लगी हुई है तो उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना कलर पैटर्न याद करेंगे कि ग्रीन के अपोजिट कौन सी होती है, ब्लू। तो ग्रीन के जो अपोजिट होती है वो होती है ब्लू। तो हाँ, तो जैसे कि मैंने बताया कि ग्रीन के जो अपोजिट है वो ब्लू होता है, और मैंने वीडियो इससे स्टॉप की थी, कुछ तो पर्सनल इमरजेंसी थी तो वो आप जान लेते हैं। तो अभी जो है ग्रीन के अपोजिट जो हमने लर्न किया था वो होता है ब्लू पैटर्न, जो अकॉर्डिंग टू पैटर्न ग्रीन के अपोजिट होता है ब्लू। तो हम क्या करेंगे अभी ब्लू पीस और वाइट के एच पीस, ब्लू और वाइट के एच पीस को ढूंढेंगे। हाँ, तो इसमें सिंपली होता क्या है अभी, अगर हम ग्रीन को उसकी जगह पे लगाए जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने ये ग्रीन को लगा दिया, हाँ, तो ग्रीन को अगर हम लगाने जाएंगे तो होगा क्या, उसमें हमारी एक मूव का टाइम वेस्ट होगा। यानी अगर हम इधर इसको घुमाएंगे यहाँ से यहाँ पे, तो जो है टाइम हमारा वेस्ट होगा उसमें। तो हम सिंपली करते क्या है, हम सीधा अपना पैटर्न याद करते हैं और याद करते हैं कि ग्रीन के जो है अपोजिट साइड में कौन सा कलर होता है, तो वो होता है सीधा ब्लू। तो हम क्या करेंगे, ब्लू यहाँ पे देंगे और अभी इसको नीचे घुमा देंगे, पर ये अभी लगा नहीं तो हम इसको वापस ऊपर कर देंगे, क्योंकि ये अगर वाइट हमें यहाँ पे करना है और वाइट यहाँ पे, तो हमको वाइट इधर चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इसको एक बार यू कर देंगे फिर आर डैश और फिर एफ़ जिससे कि क्या होगा, देखिए, लग गया। जैसे कि आप अभी pattern according to pattern green के अपोजिट होना चाहिए ब्लू तो हमारा जो क्या हो गया है ग्रीन के अपोजिट ब्लू लग गया है। तो ग्रीन के अपोजिट हमारा ब्लू लग गया है। और हाँ गाइस ये नॉर्मल एडवांस क्रॉस से थोड़ी अलग मेथड हो सकती है, पर ये जो है इजी मेथड बता रहा हूँ मैं आपको। तो अभी ग्रीन के जो है हमारा अपोजिट देखिए आप ग्रीन और ब्लू जो है हमारा अपोजिट लग गया है। तो आप बोलेंगे ये क्या पागलपंती है, हम आ, सीधा इसको लगा सकते हैं, पर उसमें जो है हमारी गाइस एक मूव की टाइम वेस्ट जाएगा। तो हम इससे ये सीधा ग्रीन के अपोजिट ब्लू लगा रहे हैं। फिर इसके बाद आता है हमारा रेड और ऑरेंज के पीसेस। तो जैसे कि हमने याद किया था कि जैसे कि रेड के राइट साइड में होता है ग्रीन, तो ग्रीन के लेफ़्ट साइड में होगा रेड, ठीक है। ग्रीन के लेफ़्ट साइड में होगा रेड, जैसे कि ग्रीन के लेफ़्ट साइड में है रेड और रेड के राइट साइड में है ग्रीन। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जो है हमारा रेड पीस आ जाएगा। तो हमें रेड पीस ढूंढना है, वाइट और रेड का एज पीस, तो वो है यहाँ पे। तो हम इसको क्या करेंगे, ये भी वही सिचुएशन है, तो हम इसको ऊपर ही रहने देंगे, इसको ऐसा करेंगे, ये लग गया, इसको वापस ऊपर कर देंगे। अभी देखिए आप देख सकते हैं ग्रीन के अपोजिट ब्लू आ गया और रेड के अपोजिट हमको अभी चाहिए ऑरेंज। तो अभी हम ऑरेंज और ऑरेंज और वाइट के एच पीस को ढूंढेंगे जो कि है यहाँ पे। तो हम इसको सबसे पहले क्या करेंगे, ऊपर की लेयर में डाल देंगे, जैसे कि हमने डाल दिया और ये ऊपर की लेयर में डाल देंगे, फिर हम इसको वापस इधर कर देंगे। पर इससे क्या होगा, ये जो है ऊपर ही नहीं रहेगा, तो हम इसको ऊपर करेंगे, इसको एक बार इधर कर देंगे, ये लग गया वापस, समझ रहे हो ना आप। तो अभी जो है हमें करना क्या है, तो अभी जो है देखिए आप देख सकते हैं जैसे कि ग्रीन रेड के अपोजिट होना चाहिए ऑरेंज, तो ऑरेंज पीस हमका किधर रखना है, हाँ तो गाइस ऑरेंज पीस जो है हमारा यहाँ पे लगना है, यहाँ पे, क्योंकि रेड पीस हमारा यहाँ पे, ग्रीन पीस हमारा यहाँ पे, ब्लू पीस हमारा यहाँ पे, और रेड के अपोजिट होता है ऑरेंज पीस और ग्रीन के अपोजिट होता है ब्लू पीस, और ये तो हमारे लग गए ना, तो हमको जो है ऑरेंज पीस यहाँ पे लगाना है, यहाँ पे, यहाँ पे लगाना है हमको। तो हम क्या करेंगे, ये वापस वही कैसे वाइट ऊपर नहीं यहाँ पे, तो हम वही करेंगे, इसको ये किया, ये किया और इसको वापस ऊपर कर दिया। तो देखिए गाइज इसमें हुआ क्या, सिंपली हमने किया क्या, हमने सिंपली क्या किया, हमने ऊपर देख के क्रॉस बॉटम के क्रॉस सॉल्व किया। पर अब आप बोल रहे होंगे तो क्रॉस हुआ भी नहीं, क्योंकि क्योंकि ये तो अलाइंड ही नहीं है। तो हाँ गाइज़ इसको अलाइन करने की इतनी सिंपल टेक्निक है ना। हमने एक मूव करनी है और ये देख सकते हैं आप, ये सारे अलाइन हो गए। और अगर आप वही स्टार्टिंग से इसको मूव कर देते और फिर लगाते, उसमें हमारी जो एक मूव का टाइम है वो वेस्ट हो जाता। और ऐसे कभी कभी दो या तीन मूव्स का भी टाइम वेस्ट हो सकता है। तो हमें वो टाइम वेस्ट नहीं करना है, यानी उतने मूव्स का टाइम। तो इसलिए हम क्या करते हैं, इसको सीधा वहाँ पे ही दे देते हैं और पैटर्न को याद करके सीधा लगा देते हैं। तो ये है गाइस, इसको ही बोलते हैं एडवांस क्रॉस, कि ऊपर को क्रॉस देख के नीचे सॉल्व करना। फिर भी मैंने आपको इजी मेथड बताई इसकी, नहीं तो फिर यानी इसके हार्ड मेथड्स भी होते हैं, पर मैंने जो है आपको इजी मेथड बताई। तो हाँ गाइस, ये जो है हमारे सी फॉप की सीरीज़ का फ़र्स्ट पार्ट था, यानी इसको बोलते हैं फ़र्स्ट पार्ट, यानी ये जो था हमारा फ़र्स्ट पार्ट था जो कि क्रॉस है। तो अगली जो मैं वीडियो डालूँगा उसमें आपको बेसिक एफ टू एल सिखाऊंगा मैं, बेसिक एफ टू एल, क्योंकि एडवांस जो एफ टू एल है वो अभी आप नहीं सीख यानी सीख तो सकते हैं, पर बेसिक से ही हम स्टार्ट करेंगे सी फॉप की बेसिक से। तो मैं आपको पूरा बेसिक सी फॉप सिखाने वाला हूँ, बाद में हम देखेंगे एडवांस सी फॉप का। तो हाँ, आज की वीडियो में इतना ही था गाइस। ये था हमारा एडवांस क्रॉस, इसको बोलते हैं हम एडवांस क्रॉस, और यही हम जो है ये बहुत अच्छा होता है। और अभी अगर आपको थोड़ा आइडिया चाहिए कि एफ टू एल कैसा होता है तो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, तो अभी हमें इसमें करना क्या होता है, एक्चुअली हमें ये जो कॉर्नर पीसेस होते हैं ये कहाँ पे लगने, देखिए ग्रीन, ऑरेंज और वाइट का जो कॉर्नर पीस है वो यहाँ पे लगना है। देखिए यहाँ पे लगेगा ना, वो यहाँ पे, ये जो है पीस यहाँ पे लगेगा। तो हम सिंपली क्या करेंगे, इसका एज पीस भी ढूंढेंगे, ये दोनों पीसेस ढूंढेंगे। ये तो हमारा कॉर्नर पीस हमको मिल गया, और एज पीस देखिए यहाँ पे, जो कि यहाँ पे लगना है। तो हमको करना क्या है, इन दोनों को पेयर करना है पहले, यानी साथ में पेयर करना है। तो अभी हम इनको सिंपली कैसे पेयर करेंगे वो मैं आपको एफ टू में बताऊंगा, बस पेयर करके बता रहा हूँ कि हमके पेयर कर दिया, ये इसको लगा दिया, यानी दोनों पीस साथ में अटैच हो जाते हैं। और बिगिनर मेथड में अगर हम है करेंगे तो इसमें बिगिनर मेथड में क्या होगा, पहले हम फ़र्स्ट लेयर सॉल्व करेंगे, फिर सेकंड लेयर सॉल्व करेंगे। और इसमें क्या होता है, ऊपर देख के पूरा क्यूब नीचे से सॉल्व करना होता है, और आ, सीधा यानी एक और एक और दो लेयर सॉल्व नहीं करने होते, दोनों लेयर साथ में सॉल्व करने होते एफ टू एल की मदद से। तो यही है गाइज आइडिया एफ टू एल का। और हाँ गाइज, आज की वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा। अगर आपको और ऐसी अमेजिंग वीडियोस चाहिए तो गाइज सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो और नोटिफिकेशन बेल भी दबा दो, बहुत हेल्प करता है guys. Thanks a lot, bye guys.